roopmati ka vivah. सातगढ़ का राजा शुभदेव था। उसकी इकलौती पुत्री रूपमती जब विवाह के योग्य हो गई, तब योग्य वर के साथ उसका विवाह करने का राजा शुभदेव ने निश्चय कर लिया। राजकुमारी रूपमती अनेक कलाओं में प्रवीण थी। वह एक विदुषी भी थी। इसलिए राजा ने स्वयंवर की घोषणा की और दूतों के द्वारा अनेक राज्यों में यह समाचार भेजा। स्वयंवर के समय होने वाली प्रतियोगिताओं में भाग लेकर रूपमती के साथ विवाह करने के विचार से कई राजकुमार सातगढ़ की राजधानी में आ पहुँचे। धनुर्विद्या, घुड़सवारी, खड्गयुद्ध, मल्लयुद्ध इत्यादि विद्याओं की प्रतियोगिताएं चली। इन प्रतियोगिताओं में 200 राजकुमारों ने भाग लिया, पर तीन राजकुमार सभी विद्याओं में सफल निकले। अब सवाल यह उठा कि राजकुमारी एक है और तीन राजकुमार विजयी हुए, अब क्या किया जाए? तुम तीनों में से एक ही को चुने जाने के लिए हम एक और प्रतियोगिता चलाएंगे, तुम लोग तैयार हो जाओ, प्रधानमंत्री ने कहा। इस पर तीनों राजकुमारों ने स्वीकृति दी। तुम तीनों अपनी अपनी सहन शक्ति का अलग अलग परिचय दोगे, प्रधानमंत्री ने कहा। सभी प्रतियोगिताओं में विजयी हुए असीतभ, रुद्रराज तथा भानुदेव ने अन्य प्रतियोगियों से छिपाकर अपनी सहन शक्ति का परिचय देने को मान लिया। असीतभा ने अन्न जल त्याग कर सूर्योदय से लेकर सूर्यास्त तक धूप में खड़े रहकर अपनी सहन शक्ति का परिचय दिया। रुद्रराज भी रेतीले प्रदेश में खड़ी दोपहर से बिना जूतों के बीस मील दौड़ा। अब भानुदेव को अपनी सहन शक्ति का परिचय देना था। वह जादू की विद्याएं जानता था। उसका सेवक भी इन विद्याओं की जानकारी रखता था। इसलिए भानुदेव अपने सेवक की मदद से अपनी सहन शक्ति का परिचय देने को तैयार हो गया। भानुदेव ने बीस पैनी सुइयां मंगवा ली। इसके बाद उसने अपने बाएं हाथ की मुट्ठी प्रदर्शित की, अपने अंगूठे को ऊपर उठाया और उस पर रेशमी रुमाल ढक दिया। तब रुमाल के नीचे स्थित अपने अंगूठे में सुइयां चुभाने को राजा से कहा। इस पर बीस सुइयों को अंगूठों में चुभोया गया, पर भानुदेव के चेहरे पर किसी प्रकार की शिकन या पीड़ा प्रकट नहीं हुई, उल्टे वह हंसता ही रह गया। इसे देख प्रेक्षकों ने हर्षनाद किए और बताया कि ऐसी सहन शक्ति का किसी ने प्रदर्शन नहीं किया है। सुइयों को निकालने बाद भानुदेव ने अपने रुमाल को जेब में रख लिया। भानुदेव को ही रूपमती के योग्य पति घोषित किया गया। तब सबने सामने उन दोनों का विवाह वैभव के साथ संपन्न हुआ।
दिन, महीने और साल बीतते गए। राजा शुभदेव का देहांत भी हो गया। तब भानुदेव गद्दी का वारिस बना। एक दिन भानुदेव रूपमती तथा अपने दो बच्चों को साथ ले जंगल में शिकार खेलने गया। एक जगह उन लोगों ने जंगली गुलाबों की एक झाड़ी देखी। उसमें रंग बिरंगे गुलाब खिले हुए थे। भानुदेव की पुत्री लाजमती गुलाब बहुत चाहती थी। उसने एक गुलाब को दिखाकर कहा कि वह फूल उसे चाहिए। उस फूल को तोड़ लाने के लिए भानुदेव ने एक नौकर को आदेश दिया, मगर लाजमती ने नहीं माना। उसने हट किया कि भानुदेव ही उसे तोड़कर ला दे। बच्ची जब मांग रही है तो आप ही तोड़कर उसे क्यों नहीं देते? रूपमती ने भानुदेव से कहा। भानुदेव फूल तोड़ने गया। झाड़ी में से गुलाब तोड़ते चिल्ला उठा, ओह, मैं मर गया, गुलाब के कांटे मेरी उंगलियों पर गड़ गए। गुलाब के कांटे के चुभने से आप परेशान क्यों होते हैं? बच्चों भी हंसते हुए उस पीड़ा को सहन करते हैं। जरा देखने भी तो कि कहीं खून तो नहीं बह रहा है ना? रूपमती ने पूछा। भानुदेव ने अपने बाएं हाथ का अंगूठा दिखाया। आश्चर्य की बात है, आपने अपनी सहनशक्ति का परिचय देने के लिए इसी अंगूठे में तो एक साथ बीस सुइयां चुभो ली। इस वक्त आप जरा भी परेशान नहीं हुए। आज इस छोटे से कांटे के चुभने से आप बहुत ही परेशान हो रहे हैं। यह आश्चर्य की बात नहीं है? रूपमती ने पूछा। तुम अन्यथा न समझो, मुझ में ऐसी सहनशक्ति नहीं है। उस वक्त मैंने एक छोटा सा जादू किया था। मैं तुम्हारे सौंदर्य को देख तुम पर मोहित हो गया था, इसलिए तुमको अपनी पत्नी बनाने के लिए मुझे राजा को धोखा देना पड़ा, भानुदेव ने कहा। रूपमती ने कुतूहल के साथ पूछा, कैसे धोखा दिया? वह बड़ा ही आसान था। मेरे बाएं हाथ की मुट्ठी में अंगूठे के आकार में तैयार किया गया गाजर था। अपने बाएं हाथ पर रुमाल ढकने के बाद मैंने गाजर को सावधानी से ऊपर उठाकर अंगूठे के स्थान पर रखा। सभी सुइयां उसी गाजर में चुभोई गई, इसलिए मुझे कोई पीड़ा न हुई। इसके बाद मैंने रूमाल के साथ गाजर को भी अपनी जेब में रख लिया, पर सच्ची बात तो किसी ने नहीं पहचाना, भानुदेव ने समझाया। वाह, कैसा अन्याय है! मेरे पिताजी तथा उनके परिवार को इस तरह धोखा दिया। मैं इसे सहन नहीं कर सकती। इसका दंड आपको मिलना ही चाहिए। रूपमती ने क्रोध का अभिनय करते हुए कहा। मैं हाथ जोड़कर खड़ा हुआ हूँ महारानी, जो भी दंड दे भोगने को तैयार हूँ, भानुदेव ने कहा। अंतःपुर में आजीवन रहने का दंड देती हूँ, रूपमती ने कहा। जो आज्ञा महारानी जी, भानुदेव ने उत्तर दिया।